नमस्कार मित्रों आप सभी का हमारे चैनल कुमास लर्निंग में बहुत बहुत स्वागत है मित्रों आज क्रिश्मस है मैं आप सभी को क्रिश्मस की बहुत सारी सुपकामने देता हूँ मित्रों आज का दिन 25 दिसंबर पूरे 20 स्में प्रतेक वर्ष क्रिश्मस दे के रुप में मनाया जाता है आज ही के दिन इसाय धर्म के प्रमुक जीसस क्रैस्ट का जन्म हुआ था और उनके नाम क्रैस्ट पर ही आज के दिन को क्रिश्मस दे कहते है जीसस क्राइस्ट को इसाई धर्म में भगवान का बेटा भी कहा गया है वो दुनिया की सबसे ज्यादा स्नेह में दयालुता और करूडा से भरी हुई मूर्ती थे उन्होंने पूरे विश्व को संदेश दिया कि दूसरों के दुख को मिटाने के लिए दुख में उनका साथ देने के लिए सत्य की लड़ाई में उनका सहयोग देने के लिए हमें कितनी भी बड़ी से बड़ी कुरवानी क्यों न देनी पड़े हमें उसके लिए सदयू मुस्कुराते हुए तत पर रहना चाहिए यही प्रवित्ति यही धैर करूड़ा और स्नेर तथा दयालूता से भरा हुआ उनका रूप उन्हें लोगों का आराध्य बनाता है पूरी मानवता इसा मसीह के व्यत्तित उसे उनकी कथाओं से सदयू प्रेडा लेती रहेगी और विनम्रता कैसे किसी के हिर्दे पर विजय पा सकती है कैसे करोड़ों लोगों को अपना अनुयाई बना सकती है कैसे करोड़ों लोगों के दिल में इस्वर के समान राज कर सकते हैं इस्वर के समान आराध्य बन सकते हैं दुनिया को अपना चहेता बना सकते हैं दुनिया पर वास्तविक विजय प्राप्त कर सकते हैं आत्मिक विजय प्राप्त कर सकते हैं समर्पन प्राप्ट कर सकते हैं इसा मसी का व्यक्तित इसकी मिसाल है उनके व्यक्तित उसे ना केवल करोड़ा, मानवता और सनेह की प्रेड़ा मिलती है बलकि दुख और मुसीबत को जहलती हुए भी सच्चाई की राह पर कैसे चला जा सकता है इसकी बहुत बड़ी सीख मिलती है आज के दिन इसा मसी की याद में लोग अपने घरों को सजाते हैं और दूसरों के मदद की भावना को आगे बढ़ाने के लिए सेंटा बनकर, सिक्रेट सेंटा बनकर लोगों के बीच जाते हैं और उनकी और मदद का हाथ बढ़ारते हैं यही भावना पूरी दुनिया को स्ने, प्यार और मानवता की मजबूर दोर से बाधे रखते वन्स अगेन विस यू वाल अवेरी हैं